पीठ पीछे बात करने का चस्का सबको होता है और बॉलीवुड में तो ये कुछ ज़्यादा ही होता है। लेकिन सोचिए कभी कि आप किसी के बारे में पीठ पीछे बात कर रहे हो और जिसके बारे में आप बात कर रहे हो वो आपके ही पीछे खड़ा हो तो क्या हो। वेल, ऐसा ही एक किस्सा Sanjay Dutt और Subhas Ghai के बीच हो गया था। तो आज कब की और कैसे में हम आपको बताएंगे कि कब Subhas Ghai ने Sanjay Dutt के पीठ पीछे उन्हें गाली बोली, क्यों Subhas Ghai ने Sanjay Dutt को वो गाली दी और फिर ये गाली देना Subhas Ghai को कैसे भारी पड़ा। वेल, Subhas Ghai और Sanjay Dutt का जहां पर नाम आता है तो याद आती है फिल्म खलनायक। इन दोनों की ये फिल्म सुपर हिट थी। आपको बता दें कि Subhas Ghai और Sanjay Dutt ने इससे पहले भी एक फिल्म में काम किया था। ये फिल्म थी विधाता। इस फिल्म में काम करने के बाद Subhas Ghai ने 10 साल तक Sanjay Dutt के साथ काम नहीं किया। तो आप जानते हैं कि क्यों Subhas Ghai ने 10 साल तक Sanjay Dutt के साथ काम नहीं किया। बात है 1982 की फिल्म विधाता की। इस फिल्म को Subhas Ghai बना रहे थे और इस फिल्म में लेजेंडरी एक्टर दिलीप कुमार साहब और शम्मी कपूर साहब भी थे। साथ ही Sanjay Dutt भी इस फिल्म में थे और उनके अपोजिट थी पद्मिनी कोल्हापुरी। इस फिल्म के दौरान Sanjay Dutt को ड्रग्स की नई नई लत लगी थी और ये लत इतनी बुरी थी कि उन्हें दिन रात का कुछ पता ही नहीं रहता था। वो सेट पर लेट पहुंचा करते थे, जिस कारण से दिलीप साहब और शम्मी कपूर साहब को कई देर तक उनका वेट करना पड़ता था। Subhas Ghai इस बात से बहुत ही ज्यादा नाराज थे और यही चीज आपने संजू फिल्म में भी देखा है कि Sanjay Dutt को ड्रग्स की बेहद बुरी लत थी। क्योंकि Sanjay Dutt सुनील दत्त साहब के बेटे हैं, इसीलिए Subhas Ghai उन्हें ज़्यादा कुछ कहते नहीं थे, बस उन्हें प्यार से समझाते थे कि सेट पर इतने सीनियर एक्टर्स हैं, उनको तुम्हारे कारण वेट करना पड़ता है, तो प्लीज़ तुम टाइम पर आया करो।
अरे बहुत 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 ट्रैफिक है यार। ए मोहम्मद चक्कर, कोई एक्सीडेंट हुआ है क्या? उसको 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 हटा। अरे टैक्सी को हटाना।
बाबा बाबा मैंने लैंडलाइन पे फोन किया।
इसके बाद एक दिन Sanjay Dutt को फिल्म की लीड एक्ट्रेस यानी कि पद्मिनी कोल्हापुरी के साथ में एक रोमांटिक सीन देना था। Sanjay Dutt उस दिन भी हर रोज की तरह ड्रग्स लेकर ही सेट पर आए थे। उस सीन को पिक्चराइज करते वक्त Sanjay Dutt ने पद्मिनी कोल्हापुरी के साथ में कुछ बुरी सी हरकत कर दी, जिस कारण वो इतनी नाराज हो गई कि वो उसी वक्त सेट को छोड़कर चली गई। सेट पर लेट आना, लीड एक्ट्रेस के साथ बदतमीजी और हद तो तब हो गई जब Subhas Ghai ने Sanjay Dutt को इस फिल्म के डबिंग सेशंस के लिए बुलाया और वहां पर भी वो ड्रग्स के नशे में आते थे, इसीलिए उनकी वॉइस स्लरी साउंड करती थी। Subhas Ghai का पारा चढ़ चुका था। उन्होंने डिसाइड कर लिया था कि वो अब संजू की ये बदतमीजियां नहीं झेलेंगे, एक दिन उन्होंने संजू को लताड़ दिया और कहा तो ये भी जाता है कि Subhas Ghai ने उस टाइम पर Sanjay Dutt को एक थप्पड़ भी कस दिया था। लेकिन इस बात को पचाना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि Sanjay Dutt सुनील दत्त साहब के बेटे थे, तो उन पर कोई हाथ उठा दे ऐसा तो हो नहीं सकता था। जिस वक्त Subhas Ghai ने Sanjay Dutt को विधाता के लिए साइन किया था, उसी टाइम उन्होंने सोच लिया था कि उनकी अगली फिल्म हीरो के main lead hero Sanjay Dutt ही होंगे। लेकिन विधाता फिल्म को शूट करने के दौरान Subhas Ghai को जिस तरह से Sanjay Dutt ने ट्रीट किया, जिस तरह Sanjay Dutt का बिहेवियर रहा, लेट आना, फिल्म की लीड एक्ट्रेस के साथ इस तरह से बदतमीजी से पेश आना, तो उसी दिन Subhas Ghai ने डिसाइड कर लिया था कि अब वो अपनी अगली फिल्म हीरो में Sanjay Dutt को तो नहीं लेंगे। उन्होंने जैसे तैसे बहुत ही मुश्किल से Sanjay Dutt के साथ विधाता फिल्म को पूरा किया और ये फिल्म रिलीज हुई। और कमाल की बात है, इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर भी अच्छा बिजनेस किया। लेकिन इसके बाद जैसा कि Subhas Ghai ने डिसाइड कर लिया था वो Sanjay Dutt के साथ काम नहीं करेंगे, तो उन्होंने हीरो फिल्म में भी Sanjay Dutt को नहीं लिया और जैकी को कास्ट किया। इस फिल्म के बाद Subhas Ghai और Sanjay Dutt दोनों अपने अपने रास्ते निकल गए। फिर आया ईयर 86, तब Sanjay Dutt की फिल्म आई थी नाम। इस फिल्म में Sanjay Dutt के साथ थे कुमार गौरव भी और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छा खासा बिजनेस किया था।
बड़े दिनों के बाद हम बेवतनों को याद वतन की मिट्टी आई है।
एक बार Naam फ़िल्म की स्पेशल स्क्रीनिंग रखी गई डिस्ट्रीब्यूटर्स के लिए, तो Subhas Ghai भी वहीं पर मौजूद थे और जब उन्होंने अपने पहचान वाले एक डिस्ट्रीब्यूटर को इस स्क्रीनिंग से निकलते हुए देखा तो वो हैरान हो गए और जाकर उनसे कहने लगे कि तुम ये क्या कर रहे हो, इस चर्सी की फिल्म खरीदोगे? ये बात कहते हुए Subhas Ghai को ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था कि उनके पीछे कौन खड़ा है। जी हाँ, उस वक्त उनके पीछे Sanjay Dutt खड़े थे और Sanjay Dutt ने Subhas Ghai के मुंह से निकले ये चर्सी वाले शब्द सुन लिए थे। फिर क्या था, Sanjay Dutt को बहुत गुस्सा आया और उनका गुस्सा इतना तेज था कि उन्होंने जाकर Subhas Ghai के कॉलर पकड़ लिए। Sanjay Dutt Subhas Ghai को मारने ही वाले थे कि वहां पर दूसरे डिस्ट्रीब्यूटर्स और सुनील दत्त साहब बीच में आ गए और इन दोनों को छुड़वाया। अगर ये लोग वहां पर नहीं होते तो उस दिन Sanjay Dutt Subhas Ghai को पीट ही देते, और अगर ऐसा होता तो Subhas Ghai वो पहले इंसान नहीं होते जो Sanjay Dutt के हाथों पिटते। इससे पहले भी उन्होंने इंडस्ट्री में कई लोगों पर अपने हाथ आजमाए हैं।
<laughs> ये देख रही है, ये देख, असली असली पचास तोला, पचास तोला, कितना? पचास तोला। <laughs> ये बाबा ये देखना ये बुड्ढी की आंखें घूम गई।
अब आप सोचेंगे कि जब Sanjay Dutt और Subhas Ghai का रिश्ता इतना खराब था तो इन दोनों ने एक साथ खलनायक फिल्म में काम कैसे किया? तो आपको बताते हैं कि जिस वक्त नाम फिल्म शूट हुई थी तब Sanjay Dutt यूएस के रिहैब से होकर ही आए थे, जहां पर उन्होंने ड्रग्स छोड़ दिए थे। नाम फिल्म के बाद Sanjay Dutt ने काम किया था अपनी इमेज को सुधारने में। जिनसे भी उनके रिश्ते खराब थे उन्होंने उन सब से अपने रिश्ते मेंटेन किए। इंडस्ट्री में सब जान चुके थे कि संजू अब वो पहले वाला संजू नहीं रहा है और तभी आ गई थी Sanjay Dutt की फिल्म साजन। इस फिल्म में Sanjay Dutt का कैरेक्टर बिल्कुल डिफरेंट था और साथ ही उस वक्त उनकी माधुरी के साथ जोड़ी काफ़ी चर्चा में थी और बहुत ही पॉपुलर कपल था। यही कारण था कि उस वक्त Subhas Ghai ने उनकी उस इमेज पे एनकैश किया।
मेरा दिल भी कितना पागल है, ये प्यार तो तुमसे करता है।
हालांकि उस फिल्म के बाद भी वापस Sanjay Dutt और Subhas Ghai ने कभी साथ में काम नहीं किया है, लेकिन अभी रिसेंटली एक खबर आई है, वो ये कि Subhas Ghai खलनायक 2 बनाने जा रहे हैं और ये फिल्म प्रोड्यूस करेंगे खुद Sanjay Dutt। ये इनका फिर से एक नया कोलैबोरेशन होगा और इस फिल्म में राम के रोल के लिए यानी कि जैकी श्रॉफ वाले रोल के लिए कास्ट किया जा रहा है टाइगर श्रॉफ को। साथ ही Sanjay Dutt खलनायक वाला किरदार ही निभाएंगे। वेल we hope कि ये फिल्म भी खलनायक फिल्म की तरह बॉक्स ऑफिस पर वंडर्स करे। कब, क्यों और कैसे में आज के लिए बस इतना ही। आज हमने आपको बताया कि किस तरह Sanjay Dutt के हाथों Subhas Ghai पिटते पिटते बचे। आपको हमारी ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज कमेंट करके बताइए। लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.